चोकलेट ममी से मैं सीमा सिंग आपका स्वागत करती हूँ मगर सकरांती के दिन सास ससुर को सिद्धी चड़ाना और उतारने का जो नियम लिया जाता है वो किस तरह लिया जाता है वो मैं आज आपको बताने जारी हूँ मगर सकरांदी के दिन सास सुसुर को घर में सिद्धी चड़ाना और उतारने का जो नियम है वो इस्तर से लिया जाता है कि उस दिन सास के लिए एक अच्छी सी साड़ी उसमें चूड़ा, महंदी, मांग भणनेका, काजल, लिपिस्टिक और कंगा और ये चांदी की बिच्छिया और एक नाप की सौने की लोंग है और तिल की मिठाई और ससूर के लिए शौल है, रुमाल और पैंशर्ट के पीस है और दक्षिना के जो इसके उपर जो पैसे रखे जाते हैं वो आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हैं, दस, बीस तो इस तरह से ये पैसे रखेंगे और ये 500 रुपए ये अलग से रखे हैं, जैसे आप जब आप उनको सिद्धी चड़ाएंगे तो घर में आपकी जित्ती सिद्धिया है तो आप उनको हर सिद्धी पर चड़ाते जाएंगे तो आप उसमें पहले सिद्धी पर 10 रुपए, फिर 20 रुपए, 30 रुपए इस त साड़ी में रखी है और ससूर के लिए 65 और शोल और ये 20 रुपए और ये मिठाई का तिल तिल का सामान दिया जाता है तो ये तिल देंगे तो पहले सास ससूर को सिद्धी चड़ाएंगे चड़ाने के बाद उनको हाथ पकड़के नीचे उतारेंगे और फिर उनको पाउं छ जो भी सामान है उसके उपर हम इस तरह से पानी का चीट का छीटा लगा देंगे और रोली का चीटा लगा देंगे और ये संकर्प लेंगे कि मैं ये सामान अपने साथ ससुर को देने जा रही हूं जिसमें मैंने ये मिठाई का तिल का डिबा लिया है और साड़ी और सुआकी चीजें और चांदी और एक सोने की लोंग और ये ससुर के लिए ये पांच पीस वाले ये कपड़े लिये हैं तो ये इस से उस दिन सक्रांती के दिन साथ ससुर को सिब्डी चड़ाना और उतारने का ये नियम लिया जाता है जो इस तरह से लिया जाता है तो आज मैंने आपको ये वीडियो बना के बताया है कि साथ ससुर को सक्रांती के दिन किस तरह से सिब्डी चड़ाने उतारने का जो नियम तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें चोकलेट मामी से मैं सीमा सिंग जाने वाद